नमस्कार मैं हूँ ससी आये जर्गां की टॉप 25 पर्मोख खबर जानते हैं कुबैत के अमीर सेख सबाह का निधान कुबैत के अमीर सेख सबाह अल अहमद अल साहब का एकाने वरस के उम्रे में निधान हो गया यह जनकारी देश के सरकारी टीवी ने दिया बता दे कि सेख सबाह अल अहमद अल सबाह की जगा उनके भाई सेख नवाप अल अहमद अल सबाह को उनके नामित उत्रादिकारी हैं वे सासक बनेंगे सेख सबा और आमद पिछले दिनों सरजारी के लिए अमरिका गए थे बता देखे अमरिका से बेतरी समन्ध होने के कारण राश्पती ट्रॉम्प ने उनके लिए वाई सेना का बिबान भी भेजा था 25,000 तक क्रिसी रीन होंगे खत्म कॉंग्रेस जारखन कॉंग्रेस के प्रदेश प्रभारी आरपी एन सिंग ने कहा है कि राज़ में 25,000 तक क्रिसी रीन एक बार में खत्म किये जाएंगे वही नियोजन निती पर हाई कोट के आदेश के संदर्व पर कहा कि जारखन सरकार सिक्ष को कि नोकरी नहीं जाने देगी वे मंगलवार को कंग्रेस भावन में प्रेस कॉंफिरेंस कर रहे थे जैक ने कोर्स में कटवती पर समधी दी जैक ने कोर्स में कटवती से समधित अपना मंतव जेसी ए आर्टी को भेज दिया है जनकारी के अनुचार मैट्री को आइंटर के सिलेबस में 40% कटवती करने पर समधी दी इस पर अंतिम निर्ने होने के बाद पाठकराम में कटवती से सिक्ष को वा विद्यार्चों को अगत कराया जाएगा जो संसोसी सिलेबस जारी किया जाएगा जारखन में 1123 ने संक्रमेद पोष्टी हुई जो राची से 319 बोकारों 129 चत्रा चार देवखर 28 धानबाद अंठावन दूमका एक तीस पूर्भी सिमुम दोसो नो गडवा 29 गिरिडी अठार गोड़ा आठ गुमला सा थाजारी बगपचास जामतरा पंदरा खुटी 22 कोडारमा 30 लाते हार 36 लोर्दगा एगारा पलामू अरामगर 17 सत्रा राची तीन सो उनाइस साहेवगन चार सराय केला 49 सिम्डेगा आठ वो पच्मी सिमू से चवण मिले हाए जारकरन में कुल संग्रा मितों की संख्या 82,540 है जब कि 79,881 लोग सौष्थ हुए और 700 की मिरिती हो गई भारत में कुल संग्रापितों संख्या 62,23,59 है जबकि 51,44,34 लोग स्वास्थ हुए और 97,9529 की मिरिती हो गाई भारत में नए केस 8,500 मिले है जबकि 86,61 लोग स्वास्थ भी हुए है ज्यारखन में मंगलवार को 12 की महत हुई है जो राची से 5, जमसेदपूर से 3, बोकारो से 2, धनबाद वा रामगर से 1 की महत हुई है मंगलवार को 1295 मरीज स्वास्थ भी हुए है एक्टिब केस इस प्रकार है राची 34, पूर्वी 72, नमासी, धनबाद 700, गिरिटी 232, बोकारो 546, चातरा 216, देवघर 211, दुमका 227, गडवा 173, गोटा 192, गुमला 236, हजारी बाग 551, जामतला 130, खुट्टी 309, कोडार्मा 408, लातेहर 211, लोवर्दागा 392, पाकूर 114, पलामू 118, धामगर 224, स सिमडेगा 186, पच्चमी सिमउं 366, मरीज है, जारखन की बेरमो और दुमका सीटों पर 3 नमबर को बोटिंग, जारखन के दुमका और बेरमो विधान सवा सीटों पर 3 नमबर को बोटिंग होगी, यहीं इसका पहिनाम 10 नमबर को आएगा, बताओ दे कि बिहार चुनाओ का पहिनाम 10 नमबर को ही आना है, दुमका और बरहेट सीट से मुकमंत्री हमन सुरेन ने चुनाओ जिता था, उन्होंने दुमका सीट खाली करने का फासले किया, वहीं कांग्रेस के दिगज नेता रायन रस सिंग के निधन के बाद बरहेट सीट खाली हुए है, एंटी पीसी और ने कमपनियों को जारखंड की जनता के हित में काम करना होगा, हमन सुरेन, हजारी बाग जीला अंतरगत बढ़का गाओ में एंटी पीसी के खिलाप विस्थापित प्रभावित अधिकार सत्यागरा अंदरवन चल रहा है, बढ़का गाओ विदायक अंबा परसाथ स्वस्त किया कि जनता के अधिकार का हनन नहीं होने दिया जाएगा, एंटी पीसी हो या कोई अनकमपनी उसे जारखंड की जनता के हित में ही काम करना होगा, छठी जेपीसी मामले में रगवरदास ने हमन सरकार पर साधानी साना, जारखंड के पूर्व मुख मंत्री और भ सरकासी चटी जेपीसी के अमतिम परिणाम में समानी स्रेनिक के अव्यार्थियों से अधिक अंक लाने वाले ओविसी अव्यार्थियों को फेल घोसित कर दिया गया, शिरिदास ने राज विधान सभा चुनाओं में जारखंड मुक्ति मुर्षा द्वारा जारखंड के मू अथिक सस्तिकरन को लेकर काफी गंबीर है, ग्रामिन महिलाओं को सव रोजगार से जोडने पर विशेश जोर दिया जा रहा है, इसी के तहत मंगलवार को जारखंड मंत्रा लाएके सभागार में आजीव का सनवर्धन हुनर अभियान, फूलो जानो अशिर्वात अभियान का सुभारम तथा पलास ब्रांड का अनावरान मुक मंत्री हमान सुरेन ने किया, बता दे कि इस अवसर पर सिरी सुरेन ने कहा कि जारखंड में अब कोई भी महिला सड़क पर हड़िया दारू बेश्ति नहीं दिखेगी रेंज अपसर खर्च के ब्यवरा के साथ बैंक स्टेटमेंट देंगे वन विभाग रेंज अपसरो को अब खर्च के ब्यवरा के अलावा बैंक स्टेटमेंट और मास्टर रोल के साथ मजदूरों का मोबाइल नंबर भी देना होगा मजदुरों को डीवीटी से भुगतान होने तक यह व्यवस्था लागू रहेगी बता दे की रेंज अपसोर दुआरा करीब पांच कोलो रुपए का हिसाब नहीं देने और गोर्मन का मामला परकास में आने के बाद बन सचीव ने ख़च के हिसाब किताब के लिए या व्यवस्था लागू की है जार्खन बिहार सिमा पर सक्ती चुनाव को लेकर अलट जारी बिहार में बिधान सभा चुनाव की घुसना होते ही जार्खन से सटे बिहार की सिमा पर सक्स्ती तेजी की जा रही है बिहार से सटे राजी के जिले गडवा पलामू चात्रा आजारी बा कुडार्मा गिरिडी देवगर दुमका गोड़ा वा साहिवगन जिले में अलट जारी किया गया है बता दे कि इन छेत्र में 26 ड्राइब चल रहा है दोनों राजियों के पूलिस ने समेकित पलान बनाया है ताकि चुनाव की दोरान भीती ब्यवास्ता प्रभावित न हो जामों को बिहार चुनाव के लिए छड़ी चीन मिला है भारत निर्वाचन आयोग ने जार्खन मुक्ती मोर्चा को बिहार में चुनाव के लिए छड़ी चुनाव चीन अवंठित किया है बता दे कि जामों का चुनाव चीन तीर धनुस है बिहार में जद्यू का चुनाव चीन तीर होने के कारण जावमो को वहाँ अलग चीन परदान किया गया जावमो को बिहार में पिछले चुनाव में भी अलग चीन मिला था राज सरकार खतियान के अधार पर लागू करे अस्थानिय निती प्रति निती मंडल मिलकर अस्थानि निती लागू करने की मांग करेगा बाबा बैदनात मंदीर में प्रवेस्थ नहीं मिलने से बाहर जलारपन कर रहे सरधालू कुरोना की वज़ा से जर्खंड से बाहर के बाबा बैदनात के भक्तों को भले ही राज सरकार ने देवघर के मंदीर में परवेश किनमती नहीं दी है फिर भी बाबा के प्रती उनके अस्था में कोई कमी नहीं आ रही है वे लागतार देवघर पहुँच रहे हैं और मुख्य द्वार से बैदनात मंदीर के पंच सूल का दर्शन कर बाहर ही बाबा को जल अरपित कर रहे हैं केंद्र सरकार की ओर से लाए गए तीन क्रिसी कानूनों पर पूरे देश में बिरोध हो रहा रामेशवर उरा जारखन कंग्रेस के परदेश अध्यक्स राजे के खाद आपूर्ती तथा बीद मंत्री रामेश उराव ने बताया कि पार्टी के बरिशनेता राहूल गांधी ने क्रिसी वील को लेकर वर्चूल माध्यम से बिहार और महराष्ट सहीत कई राजियों के किसानों पर इस लड़ाई में कांग्रेस किसान के साथ खड़ी है जारे लेकिन उनके परिजन अभी येरलिफ्ट नहीं कराएंगे बता देखी डक्टरों ने बताया कि सिक्षा मंत्री को कुरोना का खत्रा गंभीर रूप से बना हुआ है ऐसे में येरलिफ्ट करने में दिक्कत हो सकती है प्रधान मंत्री से सक्षनिक सत्र का समय बदलने की मांग परिवारों में महज़ 20% बच्चे ही इसका लाब उठा पा रहे हैं जार्खन सरकार के ताबूत पर पाला किल होगा उपचुनाव दिपक परकास जार्खन के बेरमो और दूम का विधान सभा उपचुनाव को लेकर भाजपा के परदेश अध्यक्ष धिपक परकास ने कहा कि सरकार में सामिली दलोग का चुनाव हारना तय है परकास ने मंगलवार को कहा कि जार्खन कांगरेस की सरकार नकसलवाद अपराद विकास की सुनिता छलावे की राइनिती बेरोजगारी एक वरस में पांच लाख नोकरी देने में असक्षम सावित हुई है वहीं युवाव से रोजगार भी छीना जा रहा है उन्होंने कहा कि उपचुनाव को देखते हुए सरकार नहीं नहीं घोसनाएक कर रही है जबकि घोसनापत्र भी फल हो रहे हैं ख्रिसी बिल के खिलाप राश्चपति के नाम पांकूर डिसी को सपा गयापन पांकूर जीला All India Professional Congress के सिष्ट मंडल ने केंडर सरकार दोरा पारित क्रिसी बिल के खिलाप मंगलुआ को राश्चपति के नाम DC कुल्दीप चोधरी को गयापन सपा उन्होंने कहा कि देश भर के किसान और विपक्षी पाटी इस बिल के खिलाप अंदोल कर रही है साथी कहा कि हम राष्ट पती से मांग करते हैं कि MSP की कानूनी गरांटी के साथ ही बिवाद की स्थिती में समधान का विकल्प रखा जाए JSSE ने 11 जीलों में बचे हुए बिसायों के सिक्षक नियुक्ति के लिए अभियार्थियों को बुलाया है जारखन हाई कोट के आदेश के बाद राजे के 11 गयर आदिसूची जीलों में बचे हुए बिसायों में हाई स्कूल सिक्षा के नियुक्ति परकिरे एक बार फिर आगे बढ़ी है जार्खन करम चारी चयन आयोग ने इतिहास एवं नागरिक बीसाए के चार जीलों के अतिरिक अभियार्थियों को परवानपत्रों की जाच के लिए आयोग कर्याले बुलाया बता दे कि इसमें पर्णा के मरीज के इलाज में प्लेजमाँ थेरेपी के बेहतर पई नाम आ रहे हैं अब तक 210 यूनिट प्लेजमाँ संग्रह किये गए हैं जबकि 200 मरीज को प्लेजमाँ थेरेपी का लाप दिया गया है बता दे कि राची और जम सेथपूर के बाद अब धनबाद में भी प्लेजमाँ थेरेपीक बेहेस्ता शुरू की जा रही हैं सड़को पर हडिया दारू बेश्ति नहीं दिखेगी महीलाए हिम Ant'suren मुखमंत्र हिमant'suren ने कहा है कि जारखण में आप कोई भी महीलास हड़क पर हडिया दारू बेश्ति नहीं दिखेगी या सरकार का संकलप है उन्होंने कहा कि यह कार महिलाओं मजबूरी में करती है हड़िया दारू बनाने और बेचने वाली महिलाओं को सरकार अब आजीवका से जोड़कर मुख्यधारा में लाने का काम करेगी अभ्यान चला कर इन महिलाओं को रोजगार से जोड़ा जाएगा जारखन के लोगों की अवसत आयू 6 मा तक बढ़ी जारखन के लोगों की अवसत आयू 6 मा तक बढ़ गई है बतादे की 5 साल पहले जन्म के समय जारखन के लोगों की अवसत आयू 66 बरस थी जो बढ़कर 59.1 बरस हो गई है बतादे की रईस्टार जनरल आफ इंडिया द्वार जारी एक रिपोर्ट में यह तत्र सामने आया है सराय किला के उद्यम्योग संग बैठक कर एस बी ने बीधी बेवास्था पर चर्चा की सराय किला जीला के आदित्यपूर इस्थित आटो कलस्टर में मंगलवार को पुलिस पर सासन और उद्यम्यों की संग बैठक में जीला के बीधी बेवास्था पर चर्चा की गई बैठक में मुके रूप से एस बी मोहमद और सी समिलित हुए मौके पर उद्यम्यों द्वारा अधित्यपूर इवाम गमहरिया अध्योगिक छेत्र की बीधी बेवस्था संबंदी समस्याओ को ये स्पीक के समक्ष रखा गया टाना भगतों के साथ लोहर्दागा डिसी ने की बैठक लोहर्दागा उपायुक दिलीप कुमार टोपो की अधिक्स्ता में मंगलबार को टाना भगत विकास प्राधिकास समितिक बैठक हुई बैठक में विभीन बिंदूओं पर चार्चा की गई उपायुक ने टाना भगतों को निर्देश दिया की जिन प्रकंडों में टाना भगतों की जमीनों का म्यूटेशन नहीं हुए है उन जमीनों के मामले में उत्रा अधिकारी नमांतरन की परकिरिया परिवार की आपसी समति से फूरी कर म्यूटेशन के ओनलाइन आवेदन करे सभी अंचल अधिकारी सिर्फ ओनलाइन माध्यम से म्यूटेशन के लिए आवेदन प्राप्त करे और उनकी जाचकर म्यूटेशन ओनलाइन निर्गत करे